ये दोस्तों आपका Ek Nazar Krishi चैनल में स्वागत है। तो चलिए दोस्तों आज हम ले चलते हैं आपको एक बार फिर कीवी के खेत में और दिखाते हैं कीवी में कीवी में साल में तौलिए कितनी बार करने चाहिए, ये दिखाते हैं अब हम आपको। और ये रहे तौलिए हमारे बने हुए। तो अब जनवरी का, जुलाई का महीना चल पड़ा है, तो जुलाई में जो है अब हम आपको ये दिखाएंगे तौलिए के इसमें कि साल में जो है तौलिए कितनी बार इसमें करने चाहिए। तो ये तो हमने अभी तो इसकी घास की नदाई की है और आगे तक जो है मतलब सारी नदाई फाइनल की है। ये देखिए थोड़ी घास की नदाई जहाँ करने को अभी और है तो उसको भी हम नदाई कर रहे हैं इसमें। तो वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को लाइक करें, शेयर भी करें और कमेंट करें ताकि हमें पता चले कि आप हमारी वीडियो को देख रहे हैं। और फ्रूट देखें तो फ्रूट अभी इस ढंग से जो है काफ़ी अच्छा मतलब साइज़ बन रहा है, लेकिन बारिश नहीं है। बारिश से काफ़ी ये हो रही है कि अगर बारिश हो जाए तो फ्रूट का साइज़ अच्छा बनेगा, और अगर बारिश ना हो तो फ्रूट का साइज़ कम भी रह सकता है। तो ये देखिए, ये तो थे हमारे पौधे तौलिए। आप तौलिए दिखाते हैं हम आपको, अभी तक इसमें बिल्कुल नहीं ये किया है। तो साल में तौलिए दो बार जो है अवश्य बनने चाहिए, क्योंकि इसमें जड़ें ऐसी आ जाती है कि उस जड़ों में जो है मतलब जैसे कि ये घास उग रही है, ये इस ढंग से इसमें जड़ें उग जाती है और जड़ें जो है इसमें वो पौधे की चाल रोक देती है, वो बीमारी का कारण बन जाती है कि उसमें जैसे कि एक नींबू के पौधे में भी जड़ुआ लगता है, हमारे पहाड़ी भाषा में जड़ुआ भी कहते हैं उसको, उस ढंग से जो है इसमें भी जड़ें ऐसी आ जाती है। तो उस जड़ों को भी हम बताएंगे आपको कि किस ढंग से वो जड़ें आती है और किस ढंग से ये क्या होता है। तो साल में ये पौधे जो है मतलब इनकी परिवर्ष तो चली रहती है, लेकिन साल में दो बारी जो है तौलिए बनते हैं। पहले तौलिए जो है मतलब इसमें फरवरी महीने में जो है तौलिए बनाए जाते हैं इनके, जनवरी से लेके और फरवरी तक, फरवरी मार्च तक जो है तौलिए बनते हैं इनके, और फिर उसके बाद बनते हैं जुलाई में। तो चलिए दोस्तों अब दिखाते हैं हम आपको तौलिए। हमने कुछ तौलिए भी काफ़ी मतलब बनाए हैं और अब थोड़े बनाने की तैयारी में। ये देखिए ये खुदाई हो चुकी है इसकी तौले की और इसमें जो है पानी के लिए बिल्कुल ये कर दिया है हमने। ये देखिए, आज ही इसमें हमने ये तौलिए बनाए हैं। ये देखिए, और जो हमने आपको जिस जो जड़ुआ बताया था कि किस ढंग से जो लगता है, वो इस ढंग से लगता है। ये देखिए, इस ढंग से ये ये चीज़ है वो। इधर भी है, ये देखिए ये देखिए, इस ढंग का जो है ये, इसमें जड़ें जो हो जाती है तो ये क्या होता है कि इससे पौधे में बीमारी का ये जो है, ये बीमारी का ये लक्षण है। और इसको जो है खुदाई इसलिए इसमें करनी पड़ती है और जो ये जड़ें जो है टूट जानी चाहिए ताकि हमारी मेन जड़ इसमें रह जाए तो उससे जो है मतलब हमारे को काफ़ी फ़ायदा है और हमारा पौधा भी बिल्कुल सही चलेगा। और नहीं तो ये सारी जो है, ये सारी प्रोटीन जो है ये खींच लेती है ये। इस चीज़ को जो है बिल्कुल मतलब निकाल देना पड़ता है। ये देखिए, इस ढंग से जो है ये तौलिया बनाया जाता है। तो साल में दो बारी तौलिए अवश्य बनने चाहिए। अब ये देखिए, इधर भी तौलिया जो है हमने तैयार किया है और फ्रूट देखिए तो फ्रूट भी तभी फ्रूट मिलेगा अगर जब हम तौलिए इसकी परिवर्ष करेंगे तो ऐसे बनने चाहिए ताकि इसमें पानी भी भर जाए और रुके। तो इस ढंग से जो है हमारा तौलिए जो है ये बनने चाहिए। और ये देखिए ऊपर को फ्रूट भी, इसमें फ्रूट जो है काफ़ी अच्छा लगा है क्योंकि इसने दूसरी बार सैंपल दिया है। पिछले साल दो की भी लगी थी इसमें और इस बार इसमें काफ़ी लगी है। तो इस ढंग से जो है ये तौलिए, ऐसे तौलिए बनने चाहिए ये। ये बिल्कुल अब पानी के लिए भी जो है बिल्कुल सही। और फ्रूट देखें तो फ्रूट इसमें इस ढंग से जो है फ्रूट काफ़ी अच्छा आया है। तो ये तौलिए जो हमने काफ़ी बनाए हैं, अभी तो बहुत बनेंगे क्योंकि अभी आज ही सुबह से स्टार्ट किया था काम। ये देखिए तौलिए, ये देखिए तौलिए, इस ढंग से जो है ये तौलिया बनना चाहिए। तो ये साल में दो बारी जो है तौलिया इसका अवश्य बनना चाहिए, क्योंकि अब जो ये तौलिया बना है अगर बारिश भी हो जाती है तो ये पानी भी इसमें अच्छे ढंग से लगेगा और बिल्कुल जो है ये सही ढंग से रहेगा। और उस ये जो हमने आपको जड़ें बताई है इसमें, इसको हमने पटकना है।
इसको हम नहीं रखेंगे। ये देखिए, ये इस चीज़ को हमने ये खुदाई में लेना है और खुदाई करके जो है इसको, इससे क्या होगा कि हमारे पौधा जो है हल्का हो जाएगा। और जो ये जैसे कि एक पेड़ में जड़ लगती है, ये देखिए इस ढंग से, इस ढंग से ये बीमारी लगती है पेड़ में। शायद आपने देखी भी होगी, एक बेल है जो पेड़ में लिपट जाती है और पेड़ को सुखा देती है। तो इस ढंग से जो है ये जड़ में लगती है ये बीमारी। तो इसमें जो है जड़ में जब लगती है तो इसको जड़ से ही ये सुखा देती है इसको। इसलिए इसमें जो है तौलिए साल में दो बारी अवश्य बनने चाहिए, तभी हमारा जो है फल भी और सही ही आएगा फ्रूट। ये देखिए इस ढंग से, और पौधा भी हमारा बिल्कुल सही रहेगा। आप सिंचाई करेंगे तो सिंचाई में टाइम तो लगेगा, लेकिन फिर भी हमारा जो है पौधा जो है सही ढंग से बनेगा और बारिश होगी तो और भी ये जो है जानदार पौधा आ जाएगा। ये देखिए इस ढंग से। अब इससे आगे जो है तौलिए बनने को है, अभी तौलिए इससे आगे कोई अभी बनाया नहीं है। ये देखिए आगे तक जो है तौलिए, अभी इसमें कोई तौलिए नहीं बने हैं। अब इसमें हम तौलिए बनाएंगे अभी, और जब सारे कंप्लीट हो जाएंगे तो फिर हम आपको इसमें वीडियो अवश्य दिखाएंगे। तो thank you दोस्तों, तब तक बने रहिए आप हमारे चैनल के साथ और देखते रहिए इस चैनल को। सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और आगे शेयर भी करें। धन्यवाद।